बैंकों के कारोबार को ज़्यादा पारदर्शी और सुगम बनाने के लिए सरकार नियमों में बदलाव कर सकती है। रिपोर्ट्स की माने तो सरकारी बैंकों की टारगेट सेटिंग प्रक्रिया में बदलाव हो सकता है। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि नई प्रक्रिया लागू होने के बाद बैंकों की परफॉर्मेंस परखने का तरीका बदल जाएगा। सर, क्या बदलाव हो सकते हैं और सरकार क्या तैयारी कर रही है?
बैंकों के कामकाज में बदलाव के लिए ये जो प्रस्ताव है इस पर काफ़ी चर्चा है। और शुभम, हम लोग अक्सर जब बैंकों पर चर्चा करते हैं और लोग हमसे बात करते हैं तो वो जानने की कोशिश करते हैं कि सरकार आखिर अपने बैंकों के कामकाज को परखती कैसे, कैसे जानती है कि वो इसे वो बैंक सही कामकाज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हमने बैंकों में बीमारी भी देखी, बैंकों का विलय भी देखा और उनके एनपीए भी देखे। ऐसी चर्चा है, सरकार के भीतर सूत्रों का बता ने बताया है कि सरकार बैंकों के कामकाज को परखने का जो पूरा फ्रेमवर्क है नियमों का, उसे बदलने जा रही है। उसके तहत अब बैंकों को एक एसओआई देना पड़ता है, स्टेटमेंट ऑफ इंटरेस्ट, जिसके तहत बैंक सरकार को, क्योंकि सरकार सबसे बड़ी हिस्सेदार है, उसे ये बताते हैं कि वो किन किन पैरामीटर्स के तहत अपने आप को बेहतर करेंगे। एक किस्म का बैंकों का अप्रेजल है जो सरकार उनका उनकी मालिक या उनकी सबसे बड़े हिस्सेदार होने के नाते करती है। नई व्यवस्था में बैंकों को के लिए जो नए लक्ष्य दिए जाएंगे उनमें आ, उनको एनपीए घटाने के लक्ष्य होंगे, क्रेडिट ग्रोथ के पुराने लक्ष्यों के अलावा के, के अलावा उन वो कंपनियां या बैंकिंग कंपनियां अपने आप अपनी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को कैसे घटाएंगी, अपने फाइनेंशियल इंक्लूजन को कैसे बेहतर करेंगी, और इसके अलावा जो कस्टमर सेंट्रिक इनिशिएटिव्स हैं, यानी जो उपभोक्ताओं के लिए, ग्राहकों के लिए सेवाओं को सुविधाजनक बनाने बनाने की प्रक्रिया है, इसे कैसे तय करेंगी, इसके बिल्कुल नए नियम रखे जाएंगे। और यह नए नियम 2005 के बाद आ रहे हैं शुभम। 2005 में इस तरीके का एक स्ट्रक्चर तय किया गया था जिसमें बैंकों के लिए एक सालाना लक्ष्य तय किए जाते थे, जिन लक्ष्यों का वित्त मंत्रालय मॉनिट की जिनकी मॉनिटरिंग करता था, आरबीआई मॉनिटरिंग करता था। सरकार बैंकों की मालिक है तो सरकार के अधिकारी बैंकों के निदेशक मंडल में भी होते थे। और जब वो पुराने पुराने वाले जो नियम थे उनमें cost to income ratio, net profit per employees, credit growth, इस तरीके के कई पुराने पैमाने थे। उन्हें अब बदल कर सरकार विशुद्ध रूप से बैंकों की हेल्थ और और सेहत से जुड़े हुए नए पैमाने शामिल करने जा रही है। जब ये फ्रेमवर्क आएगा उसके बाद शायद हमें बैंकों के कामकाज के बारे में और बेहतर ढंग से पता चल पाएगा, क्योंकि इस फ्रेमवर्क के तहत बैंकों को हर साल सरकार को अपने कामकाज की एक रिपोर्ट देनी होती है।